नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं मधुबाला, आप देख रहे हैं news24। बता दें आपको बेगूसराय की बेटी, यानी कि मैं बात कर रही हूं कल्याणी मिश्रा, आए दिन सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही थी कल्याणी मिश्रा, यानी कि सुर और ताल के वजह से कल्याणी मिश्रा एक गाना गाती हैं, काफी गाना गाती हैं, लेकिन जो वो गाना गाती हैं उसका सुर और लय के वजह से अभी सोशल मीडिया पर काफी छाई हुई थी। लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है कल्याणी मिश्रा को लेकर के कि कल्याणी मिश्रा पर दुखों का पहाड़ टूट गया, यानी कि रो रो करके लोगों से माफी मांग रही है। यहाँ तक कि कल्याणी मिश्रा खुद एक वीडियो डाल रही है सोशल मीडिया पर, यह वीडियो काफी तेजी से वायरल होता है। जिस तरीके से कल्याणी मिश्रा पर बुरा आरोप लग जाता है, यानी कि गाने में एक एड डलाता है और उस एड में काफी इन्फ्लुएंसर पैसे लगाते हैं, लेकिन वो पैसा फंस जाता है। इसी बीच उन पर एफआईआर करवा दिया जाता है। यहां तक कि कल्याणी मिश्रा लोगों के सामने आकर के ये कह रही हैं कि मुझ पर ऐसा जुर्म ना किया जाए जो मैं गलती नहीं की हूं, मेरी ये गलती नहीं है। लोगों से माफी मांग रही हैं कल्याणी मिश्रा, लगातार लोगों से अपील कर रही हैं कि मेरी गलती नहीं है, यहाँ तक कि मुझ पर, मेरे भाइयों पर इस तरीके का आप लोग कार्रवाई ना कीजिए क्योंकि मैं गलत नहीं की हूं। जिस तरीके से आपको बता दें, आए दिन सोशल मीडिया पर कुछ भी डाल दिया जा रहा है, कुछ भी करके लोग ज्यादा शेयर कर दे रहे हैं और इसी बीच जो शिकार बन रहे हैं, आए दिन सोशल मीडिया पर कुछ भी करना या नहीं करना, उन्हें ये पता नहीं चलता है कि इसका आगे चल के अंजाम क्या होने वाला है। जिस तरीके से आजकल रील का जो जमाना चल रहा है, लोग कुछ भी बना करके डाले जा रहे हैं, उसके बाद जो नतीजा सामने आ रहा है वो बड़ा चौंकाने वाला हो जाता है। आपको बता दें, इसी तरीके से बेगूसराय की बेटी, एक साधारण परिवार की बेटी, एक गरीब घर की बेटी कल्याणी मिश्रा तेजी से वायरल हो जाती, यानी कि अपने सुर और लय के वजह से कल्याणी मिश्रा काफी अच्छा गाना गा रही हैं, जो इंस्टाग्राम पे लोग उन्हें काफी पसंद भी कर रहे हैं, वो गाना की डिमांड भी काफी बढ़ रही है। लेकिन कहते हैं ना कि एक वक्त ऐसा भी होता है, एक वक्त ऐसा भी आ जाता है कि आज अगर आप आसमान को छू रहे हैं तो कल आपको जमीन पर आना भी पड़ेगा। वही हाल हुआ है बेगूसराय की बेटी कल्याणी मिश्रा पर। आपको बता दें, जिस तरीके से कल्याणी मिश्रा आए दिन काफी फेमस हो गई थी, यहाँ तक कि एक और लड़की की जिक्र कर लेते हैं। हाल ही में एक प्रिया सुहानी भी काफी फेमस हुई। रातों रात लोगों का कहना था कि प्रिया सुहानी काफी फेमस हो गई हैं और उनका जो वीडियो, जो रील सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा था, यहाँ तक कि उन्हें काफी बड़ा ऑफर भी मिल जाता है। लेकिन बता दें आपको, जिस तरीके से एक दिन लोग आगे जाता है उसी तरीके से सोशल मीडिया पर कब किसके साथ क्या हो जाए, कब किसके साथ क्या बुरा हो जाए, कब किसके साथ क्या अच्छा हो जाए, ये हमें भी पता नहीं चलता है। वही हाल हो चुका है कल्याणी मिश्रा की। तो बात करें कल्याणी मिश्रा की तो लगातार सोशल मीडिया पर आए दिन उनका जो गाना था वो काफी देखना पसंद किया जा रहा था, काफी ज्यादा डिमांड बढ़ रहा था कल्याणी मिश्रा का, लोग उनके गाने को काफी पसंद कर रहे थे। लेकिन अब क्या हो गया कि कल्याणी मिश्रा को लोगों से माफी मांगना पड़ रहा है, लोगों के सामने उन्हें ये बातें कहना पड़ रहा है कि मुझे माफ कर दीजिए, मेरी इसमें कोई गलती नहीं है। आपको बता दें, जिस तरीके से एक ऐड आता है सोशल मीडिया पर, इनके गाने के बीच में वो ऐड आता है, उसी ऐड में लोग आज के जमाने में, आज के टाइम में पैसे लगाते हैं और वो पैसे फंस जाते हैं और इसी बीच इनको सब समझ जाते हैं कि ये धोखा की है। लेकिन कल्याणी मिश्रा का साफ कह देना है कि मैं धोखा नहीं की हूं, मैं गलत नहीं की हूं, आप लोग मुझे माफ कर दीजिए, मैं बहुत साधारण घर की लड़की हूं, मैं गरीब घर की लड़की हूं, मेरे पिताजी जितना कमाते हैं मैं उसी में खुश हूं, मुझे फेमस नहीं होना है। लेकिन जिस तरीके से ये जो लोगों के सामने अपना बातें रख रही हैं, जनता भी अब उन्हें सपोर्ट कर रही है, क्योंकि एक लड़की, एक छोटी उम्र की लड़की आखिर क्यों गलत करेगी, ये भी सोचने वाली बात हो जाती है। और कल्याणी मिश्रा की जहां तक बात करें, अगर वो गलत होती तो इस तरीके के सामने में वीडियो ला करके लोगों से माफी तो नहीं मांगती, ये भी कहना लोगों का है, काफी लोगों का ये कहना भी है और इस चीज पर अब लोग सोच भी रहे हैं। आपको बता दें, जिस तरीके से कल्याणी मिश्रा को लगातार ट्रोल किया जा रहा था, जिस तरीके से कल्याणी मिश्रा को पसंद किया जा रहा था, अब ऐसा क्या हो जाता है कि कल्याणी मिश्रा कल कहाँ थी, आज कहाँ आ जाती हैं। लेकिन कल्याणी मिश्रा लगातार लोगों से माफी मांग रही हैं, सामने आकर के वीडियो साझा कर रही हैं और लोगों को कह रही हैं कि मुझे माफ कर दीजिए, मेरी इसमें कोई गलती नहीं है, क्योंकि मैं इस तरीके का काम नहीं की हूं, ना मैं की हूं ना मेरे भाई किए हैं, मुझे अब फेमस नहीं होना है। इस तरीके से रोना, कल्याणी मिश्रा एक छोटी सी लड़की, एक छोटे उम्र की लड़की लोगों से माफी मांग रही है, लोगों से अपील कर रही है। लेकिन आपको बता दें, आए दिन सोशल मीडिया पर ये जो रील का जो जमाना छाया, नशा छाया हुआ है लोगों को, आए दिन काफी कुछ भी डाल देते हैं लोग, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया। आजकल फेमस होने के लिए लोग कुछ से कुछ डाल देते हैं, लेकिन ये नहीं जानते हैं कि आज डाल रहे हैं तो कल इसका कुछ बुरा भी हो सकता है। लोगों को ये जरूर सोचना चाहिए कि आखिर जब कुछ भी अच्छा करने का अगर आप सोच रहे हैं तो पहले उसकी छानबीन अच्छे से कर लीजिए, उस चीज की जानकारी ले लीजिए, तब कीजिए। क्योंकि सोशल मीडिया एक टाइम के लिए जितना ऊपर ले जाता है उतना ही जल्दी नीचे भी फेंक देता है। सोशल मीडिया का जो क्रेज चढ़ा हुआ है, आए दिन छोटी लड़कियों को, छोटे लड़के को, कम उम्र के लोगों को ही आप देखिएगा सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहेंगे, लेकिन जिस तरीके से ये जो हाल हो रहा है वो काफी बुरा हो रहा है, ये असर डाल रहा है छोटे उम्र के बच्चों पर। लेकिन आपको एक और बात कह दे कि जिस तरीके से अगर आप कुछ करने जा रहे हैं या फिर आपके मन में कुछ अच्छी चीजें करने की है या फिर कोई भी चीज हो, लेकिन पहले उसका छानबीन कर लीजिए, अच्छे से सारी चीजों को हैंडल कीजिए, तब सोशल मीडिया पर आए दिन कुछ भी कीजिए, रील्स डालिए, जो कुछ भी आपको डालना है आए दिन सोच समझ करके ये काम कीजिए। क्योंकि जो हाल अभी कल्याणी मिश्रा जो झेल रही हैं, जिस तरीके से कल्याणी मिश्रा के साथ ये जो हादसा हो जाता है, ये काफी बुरा चीज है। जिस तरीके से लोगों से वो माफी मांग रही है, आए दिन कोई दूसरा इस चीज का शिकार ना हो। बाकी आप लोगों का क्या कहना है, कल्याणी मिश्रा क्या सच बोल रही हैं, क्या झूठ बोल रही हैं, क्या कुछ मामला हुआ है, आप लोग जरूर बताइएगा। और जहां तक रही बात रील्स की, तो रील्स भी डालिए लेकिन सोच समझ कर डालिए, सोशल मीडिया यूज कीजिए लेकिन सोच समझ कर यूज कीजिए। बाकी आप लोगों का क्या कहना है जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही, और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए एक न्यूज़ 24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news 24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।